हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शिवम और आज हम देखेंगे दोस्तों एक ऐसे जिसे लिखा गया है एक छोटी सी बच्ची पे जिसका नाम है हैरियट। हैरियट की कहानी लिखने वाले थे Rumer godden. Rumer godden ने इस ऐसे में एक हैरियट नाम की छोटी सी बच्ची के बारे में बताया है और उसके भाई बहनों के बारे में बताया है और कौन-कौन उसके जीवन में इम्पोर्टेंट रखता है और वो लोग उसके बारे में क्या सोचते हैं, वो अपने भविष्य के बारे में क्या सोचती है वो हैरियट, ये सब हम जानेंगे कि वो छोटी सी बच्ची के मन में क्या-क्या आशाएँ हैं, वो क्या बनना चाहती है, वो क्या होना चाहती है और उसके जो भाई बहन हैं वो कितने बड़े हैं और क्या-क्या उसके बारे में सोचते हैं। पर पहले दोस्तों हम Rumer godden के बारे में जान लेते हैं, जिनका जन्म हुआ था तीन दिसंबर 1907 में और इनकी मृत्यु हो गई 8 नवंबर 1998 यूके में। ये एक ब्रिटिशर्स थे और इनका जन्म यूके में ही हुआ और इनकी मृत्यु भी। कहानी की शुरुआत यानी कि ऐसे की शुरुआत में हमें Rumer godden बताते हैं, एक बच्ची है जो अपने भविष्य के बारे में सोच रही है और वो अपने भविष्य में फैसला भी लेना चाहती है पर अभी ले नहीं पा रही है और वो बैठकर सिर्फ अपने भविष्य के बारे में सोच रही है। अब वो जब सोच रही होती है तो अलग-अलग चीज़ों को सोचती है पर किसी भी चीज़ पे वो पहुंच नहीं पाती है कि हाँ मुझे यही बनना है। अब उसे अपने भविष्य के बारे में फैसला लेना तो आ नहीं रहा था। क्यों नहीं आ रहा था? क्योंकि उसका कोई मार्गदर्शन करने वाला नहीं था, कोई बड़ा उसे समझाता कि तुम्हें ये बनना चाहिए, तुम इस चीज़ में अच्छी हो, तो वो बन पाती, पर कोई था ही नहीं जो उसे समझा पाए ये बातें। अब उसका कोई मार्गदर्शन नहीं है तो क्यों नहीं है? क्योंकि वो अपने घर में अपने आप को अकेलापन की तरह पाती है और उनके परिवार में भी वो एडजस्ट नहीं हो पाती है। उसका परिवार बड़ा है, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं कई बच्चे हैं और उनकी एक बड़ी बहन भी है उसकी, जिसका नाम है बी ई ए बी। पर वो बी उसके साथ इसलिए नहीं रहती क्योंकि वो बहुत बड़ी है। अब जो उसकी जो बड़ी बहन है बे, उसका एक दोस्त है जिसका नाम है वेलरे। वो उसके घर आता जाता है पर वो हैरियट को बिल्कुल पसंद नहीं है। और उस बच्ची का एक नर्स है जिसका नाम है नन, वो भी उस पर बिल्कुल ध्यान नहीं देती है। यहाँ तक कि उसका एक भाई जिसका नाम बॉगी है, वो भी उसकी चीज़ों में दिलचस्पी नहीं लेता है और अपना ही खेल खेलता रहता, उस पर ध्यान नहीं देता।
इसलिए हैरियट जो है वो अपने घर में अपने आप को अकेला पाती है। इतने सारे लोग हैं उसके घर में, पर कोई भी उसकी केयर नहीं करता, ना ही उसके साथ कोई खेलता है। बड़ी बहन ज़्यादा बड़ी हो जाती और भाई कभी साथ खिलाता ही नहीं, इसलिए वह अकेलेपन में बैठकर अपनी चीज़ों को सोचती रहती है। वो अपने घर के एक कोने में चुपचाप ऐठली बैठ जाती है और वहाँ पे बहते हुए पानी को देखती रहती है और उसकी आवाज़ का आनंद ले लेती है। और जो भी वहाँ से गुजरता है उससे वो पूछती है कि आप भविष्य में क्या बनना पसंद करते हैं, क्या बनना पसंद करेंगे। और वो कुछ ऑप्शन भी देती है जो कि वो अपने बारे में सोचती है कि मैं बनूँगी डॉक्टर, राजनेता, इंजीनियर, अभिनेता, एक्टर और भी बहुत चीज़ें। नाचने के बारे में भी सोचती कि मैं एक नर्तकी बनूँगी और ऐसे बहुत चीज़ें वो सोचती रहती है, विकल्प सोचती रहती है कि वो क्या बनेगी वहाँ बैठी बैठी। वो अपने बारे में इतना सोचती है, इतना डिसीजन लेती है और इसलिए वो दूसरों का चुनाव पसंद बिल्कुल नहीं करती, क्योंकि वो अपने बारे में हमेशा फ़िक्रमंद रहती है और हमेशा वो अपने बारे में सोचती रहती है, इसलिए उसे दूसरों का चुनाव भी पसंद नहीं। और अगर उसके घर में कोई आ जाता है, जैसे कि उसके घर में आया करते थे, जिसमें से एक का नाम होता है कैप्टन जॉन और दूसरे का नाम वेलरे। ये दोनों अक्सर उसके घर आया करते थे उससे मिलने, पर हैरियट को वो पसंद नहीं थे। इसका कारण तो पता नहीं, पर नान बताती है कि कैप्टन इसलिए आता था क्योंकि उसे किसी चीज़ की ज़रूरत थी, मगर हैरियट को वो बिल्कुल पसंद नहीं है और हैरियट उसे पसंद नहीं करती और उसका आना जाना भी उसे पसंद नहीं है। अब Rumer goddenin आगे बताते हैं कि क्यों आता था जॉन, क्योंकि वो जो नन थी उससे उसका प्रेम संबंध था, इसलिए वो बच्चों के साथ खेलता भी था और नन के साथ आकर प्रेम भरी बातें भी किया करता था। वो बच्चों के साथ खेलता था इस तरह कि वो हैरियट को कुछ शीशे शीशों को मिला करके एक ग्लोब बनाकर दिखाता था और उस गेंद, वो जो ग्लोब बनाता था वो गेंद के आकार की होती थी और उसे वो कहता था ये धरती का ग्लोब है। अब वो हैरियट को देता था तो हैरियट उसे सोचती थी, कल्पना करने लगती थी कि ये जो गेंद है शीशा रूपी, वो एक ग्लोब है और ये धरती है और उसके इर्द गिर्द समुंदर है और पूरा का पूरा सोलर सिस्टम उसे उस छोटे से शीशे के गेंद में दिखने लगता था। यह उसके लिए महत्वपूर्ण बन जाता था। वो जो बनाकर दिया था, कौन दिया था? जॉन। जॉन उसे शीशे का ग्लोब बनाकर देता है, उसी के बारे में वह सोचती है। अब दोस्तों यह ऐसे यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको मेरी एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो शेयर करें अपने दोस्तों से, लाइक करें वीडियो और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और प्लस आपको मैं नेक्स्ट स्टोरी में मिलूँगा और आप ये भी बताएं कि आपको मेरी एक्सप्लेनेशन कैसी लगी कमेंट सेक्शन में। और आपने मुझे पूरा सुना इसके लिए धन्यवाद। Thank you दोस्तों, मैं आपसे मिलूँगा नेक्स्ट स्टोरी के लिए। तब तक के लिए जय हिंद।